हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं प्रणव और आप देख रहे हैं हमारा चैनल स्टडी 16। और स्टडी 16 पर आज हम देखेंगे dr harisingh gour university का एंट्रेंस का Lecture 14 और जानेंगे महत्वपूर्ण क्वेश्चन। इससे पहले हम लोग 13 लेक्चर देख चुके हैं और काफ़ी कुछ क्वेश्चन देख चुके हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, इकोनॉमिक्स के, पॉलिटिकल साइंस के और काफ़ी क्वेश्चन देख चुके हैं। जितने ज़्यादा हम क्वेश्चन देख कर जाएंगे, एनालाइज कर कर जाएंगे, उतना ज़्यादा हमें फ़ायदा जो हम entrance exam देंगे उसमें हमें होगा। तो आज फिर से करते हैं वीडियो को शुरू। इससे पहले अगर आपने 13 एंट्रेंस के लेक्चर नहीं देखे तो dr harisingh gour university की प्लेलिस्ट है, उसमें जाइए, उसमें आपके लिए प्रीवियस ईयर के पेपर मिलेंगे और उसमें आपके लिए 13 लेक्चर हैं, वो काफ़ी यूज़फुल हैं। तो एंट्रेंस की डेट पास है, तो हम फिर से करते हैं आज लेक्चर को शुरू। उससे पहले आप कर दीजिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। सबसे पहला क्वेश्चन है कि भारत में सिंगल सिटीजनशिप का जो कंसेप्ट है, भारत में सिंगल सिटीजनशिप का कंसेप्ट है और डुअल सिटीजनशिप का कंसेप्ट है दोहरी नागरिकता। सिंगल सिटीजनशिप का मतलब होता है एकल नागरिकता, मतलब भारत देश का नागरिक एक ही है, एक ही नागरिकता उसे मिलती है, वो है भारत की। जबकि अमेरिका में डुअल सिटीजनशिप का कंसेप्ट चलता है। तो कभी कभार यह क्वेश्चन आता है। तो क्वेश्चन इस प्रकार से है कि सिंगल सिटीजनशिप का कंसेप्ट है जो भारत में, मतलब एकल नागरिकता, मतलब एक देश की नागरिकता, मतलब आपके लिए भारत की नागरिकता है। ये कंसेप्ट किस देश से लिया गया? तो ये क्वेश्चन आता है कि भारत में सिंगल सिटीजनशिप का कंसेप्ट किस देश से लिया गया, सिंगल सिटीजनशिप। तो इसके आपके लिए ऑप्शन रहेंगे अमेरिका, ब्रिटेन, कनाडा या ऑस्ट्रेलिया। तो इसका राइट आंसर है ब्रिटेन। ब्रिटेन से भारत ने सिंगल सिटीजनशिप का कंसेप्ट लिया है। तो भारत में क्या चलती है? सिंगल सिटीजनशिप। आपको ओनली एक देश की नागरिकता मिलती है, भारत की, अलग से राज्यों की नागरिकता नहीं मिलती है। जबकि अगर आप यूएसए जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक यूएसए की नागरिकता तो मिलेगी, जबकि यूएसए आपको पता है 50 राज्यों से मिलकर एक समूह बना है जिसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका कहते हैं। इसमें 50 अलग अलग राज्य हैं। तो वहाँ पर डुअल सिटीजनशिप का कंसेप्ट चलता है, मतलब दोहरी नागरिकता। यूएसए का तो नागरिक है ही, लेकिन वो कोई प्रांत है, चाहे वो मिशिगन हो, ओंटेरियो हो या कोई भी प्रांत हो, एक्स वाई जेड, फ्लोरिडा हो, तो वहाँ की भी उन्हें उसे नागरिकता एक प्रकार की मिलती है। तो ये कंसेप्ट भारत में नहीं है। तो क्वेश्चन आता है कि सिंगल सिटीजनशिप का कंसेप्ट भारत ने कहाँ से लिया? ब्रिटेन से लिया। एक और, एक और क्वेश्चन बनता है फिर तो कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। एक क्वेश्चन तो यह बनता है parliamentary system, parliamentary system question यह बनता है भारत में कौन सा सिस्टम चलता है, पार्लियामेंट्री या प्रेसिडेंशियल? तो भारत में चलता है पार्लियामेंट्री सिस्टम।
और ये भी भारत ने ब्रिटेन से लिया है, ब्रिटेन के संविधान से। ब्रिटेन में एक लिखित संविधान नहीं है, ब्रिटेन में एक लिखित संविधान नहीं है, no written constitution are there in the Britain. So parliamentary system of government India ने लिया है ब्रिटेन के कंसेप्ट से। और अमेरिका में कौन सा कंसेप्ट चलता है, क्योंकि ये यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भारत में कौन सा कंसेप्ट चलता है, भारत ने किस देश से वो कंसेप्ट लिया है या अमेरिका में कौन सा कंसेप्ट चलता है। आपको इन तीन देशों को अच्छे से क्वेश्चन को पढ़ना है। तो भारत में संसदीय सिस्टम कहते हैं इसे, संसदीय व्यवस्था। भारत में संसदीय व्यवस्था चलती है, ब्रिटेन से ली गई है। अमेरिका में चलती है प्रेसिडेंशियल सिस्टम। प्रेसिडेंशियल सिस्टम कहाँ पर चलता है, ये क्वेश्चन आ सकता है। प्रेसिडेंशियल सिस्टम का मतलब होता है अध्यक्षात्मक सिस्टम, और ये यूएसए में चलता है। और यूएसए की कैपिटल वाशिंगटन डीसी है, और यूएसए में अभी चुनाव है राष्ट्रपति के। और एक क्वेश्चन आ सकता है, किस देश के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया लगाई गई थी, तो शायद वहाँ पर लग रही थी अमेरिका के राष्ट्रपति पर। अमेरिका के जो अभी राष्ट्रपति हैं वो हैं डोनाल्ड ट्रंप, इससे पहले थे बराक ओबामा। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप से पहले कौन थे, तो बराक ओबामा थे, और उनसे पहले शायद जॉर्ज बुश थे। या तो प्रेसिडेंशियल सिस्टम कहाँ चलता है, यूएसए में। प्रेसिडेंशियल सिस्टम का मतलब होता है अध्यक्षात्मक सिस्टम। और एक और बात, भारत में जो राष्ट्रपति पर महाभियोग लगता है, impeachment of president, impeachment of president मतलब अगर राष्ट्रपति पर महाभियोग लगेगा तो वो प्रक्रिया भारत ने किस देश के संविधान से ली है, वो हम लोगों ने ली है यूएसए से। और क्वेश्चन आ सकता है किस देश का संविधान फेडरल का एक अच्छा उदाहरण है, संघात्मक सिस्टम का एक अच्छा उदाहरण है। फेडरल का मतलब होता है संघात्मक। फेडरल का जनरली मतलब ये होता है कि डिवीजन ऑफ पावर। क्वेश्चन ये भी पूछा जा, जा सकता है एंट्रेंस में कि फेडरल का आखिर मतलब क्या, मतलब क्या है। भारत ने यूएसए से, जैसे कि किसी भी देश ने फेडरलिज्म लिया है तो फेडरलिज्म का मतलब क्या है, फेडरलिज्म का मतलब है संघात्मक। इसका मतलब ये है कि जैसे कि केंद्र और राज्य में पावरों का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, पावर का डिस्ट्रीब्यूशन होगा केंद्र और राज्य के बीच। जबकि ब्रिटेन में आप जाएंगे तो वहाँ पर ये कंसेप्ट नहीं है, वहाँ पर कोई पावर का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, केंद्र को सारी शक्ति प्राप्त है, इसीलिए वहाँ पर सिंगल सिटीजनशिप का कंसेप्ट है, पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है। वहीं आप यूएसए में जाएंगे तो प्रेसिडेंशियल सिस्टम मिलेगा और इम्पीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट तो हो सकता है, और वहीं से भारत ने ये प्रोसेस ली है तो यूएसए के कंसेप्ट से। और भारत ने इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी मतलब जुडिशरी की निष्पक्षता या उसका सिद्धांत कहाँ से लिया, तो भारत ने वो भी यूएसए या अमेरिका से लिया है। और यूएसए संघात्मक या फेडरलिज्म का एक सबसे अच्छा उदाहरण है। क्वेश्चन आएगा कि फेडरलिज्म का सबसे अच्छा उदाहरण कौन सा देश है या डिवीजन ऑफ पावर का सबसे अच्छा उदाहरण कौन सा देश है, तो यूएसए है। ये क्वेश्चन बनते हैं। तो सिंगल सिटीजनशिप का कंसेप्ट ब्रिटेन से लिया है, पार्लियामेंट्री सिस्टम का हमने कंसेप्ट ब्रिटेन से लिया है, और प्रेसिडेंशियल सिस्टम यूएसए में चलता है। इम्पीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट भारत ने जो, भारत में जो राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जाएगा वो यूएसए से लिया है। और संघात्मक सिस्टम फेडरलिज्म अमेरिका में चलता है। फेडरलिज्म का मतलब होता है डिवीजन ऑफ पावर। नेक्स्ट है उपराष्ट्रपति का पद। भारत ने जो उपराष्ट्रपति का पद है वो भी अमेरिका से लिया है। और अभी उपराष्ट्रपति कौन है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो वेंकैया नायडू अभी भारत के उपराष्ट्रपति हैं। और पहले उपराष्ट्रपति कौन थे, तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन पहले उपराष्ट्रपति थे। उपराष्ट्रपति से रिलेटेड आज आप क्वेश्चन देख लेते हैं हम। उपराष्ट्रपति को इंग्लिश में कहते हैं वाइस प्रेसिडेंट। पहला क्वेश्चन आता है कि पहले उपराष्ट्रपति कौन थे। पहले उपराष्ट्रपति थे डॉक्टर सर्वपल्ली, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। पहले उपराष्ट्रपति थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। और अभी राष्ट्रपति हैं वेंकैया नायडू। अभी जो राष्ट्रपति हैं वो कौन है, ये क्वेश्चन बनता है वेंकैया नायडू। और उपराष्ट्रपति बनने के लिए आपकी कितनी एज होनी चाहिए मिनिमम, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। ऑप्शन में रहता है थर्टी, थर्टी फाइव, फोर्टी या फोर्टी फाइव। तो पैंतीस साल के आप हो गए तो आप उपराष्ट्रपति बनने के लिए आवेदन दे सकते हैं। एक और बात, जो उपराष्ट्रपति होता है वो ही राज्यसभा का सभापति होता है, वो ही राज्यसभा का सभापति होता है। ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं उपराष्ट्रपति से। पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। और ये बाद में जाकर राष्ट्रपति बनते हैं और इन्हीं के नाम पर 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है। अभी मनाया गया था, आपको पता होगा, 5 सितंबर को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के नाम पर पाँच, इनका जन्म दिवस है 5 सितंबर को। क्वेश्चन यह बनेगा कि शिक्षक दिवस भारत में किसके उपलक्ष्य पर मनाया जाता है, तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्म दिवस पर। ये भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे और आगे जाकर राष्ट्रपति बनते हैं और इन्हें भारत रत्न भी दिया गया था। और वेंकैया नायडू भारत के अभी उपराष्ट्रपति हैं और उपराष्ट्रपति के लिए मिनिमम एज कितनी है, 35 साल है। और उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सभापति होता है। एक और क्वेश्चन, उपराष्ट्रपति क्या किसी सदन का सदस्य होता है? तो नहीं होता है, वो पर्टिकुलर कोई सांसद नहीं होता है, ना वो राज्यसभा का ना लोकसभा का, लेकिन वो राज्यसभा का सभापति होता है, मतलब प्रेसिडेंट ऑफिसर, मतलब चेयरमैन होता है वो राज्यसभा का। तो इतने क्वेश्चन वाइस प्रेसिडेंट से बनते हैं। उपराष्ट्रपति का पद भारत ने कहाँ से लिया, ये क्वेश्चन आता है, तो कहाँ से लिया? यूएसए, अमेरिका से, जहाँ की राजधानी वाशिंगटन डीसी है, यूएसए से, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से। और यहीं से भारत ने पार्ट थर्ड में जो फंडामेंटल राइट हैं वो लिए। क्वेश्चन आता है भारत ने मूल अधिकार कहाँ से लिए, फंडामेंटल राइट कहाँ से लिए? यूएसए के कौन संविधान से लिए।
तो वाइस प्रेसिडेंट से क्या आता है? पहले उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, अभी उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू। कितनी साल मिनिमम? 35 साल में उपराष्ट्रपति बन सकते हैं। राज्यसभा का सभापति उपराष्ट्रपति होता है और यूएसए के कॉन्सेप्ट से हम लोगों ने उपराष्ट्रपति का पद लिया है। और उपराष्ट्रपति और फंडामेंटल राइट भी हम ले, हम लोगों ने यूएसए से लिए हैं। और पार्ट थर्ड संविधान के भाग तीन में फंडामेंटल राइट या मूल अधिकार है। और क्या मूल अधिकार में संशोधन हो सकता है? तो मूल अधिकार में संशोधन हो सकता है। तो ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। अब हम लोग देखेंगे आगे के क्वेश्चन। अब हम लोग देखेंगे आगे के क्वेश्चन। नेक्स्ट है डीपीएसपी से रिलेटेड देख लिए। अब गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था भारत ने कहाँ से ली है? गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था, तो गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था भारत ने कहाँ से ली है? इसे इंग्लिश में शायद रिपब्लिक बोलते हैं, रिपब्लिक। तो गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था क्वेश्चन आएगा, भारत ने किस देश से ली है? ऑप्शन में आपके लिए इंग्लैंड रहेगा, फ्रांस रहेगा, यूएसए रहेगा, कनाडा रहेगा। तो ज़्यादातर चीज़ें आप लोग अपन लोगों ने इंग्लैंड और यूएसए से ली हैं, लेकिन जो गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था है वो भारत ने ली है फ्रांस से। फ्रांस की कैपिटल शायद पेरिस है, ये पूछी जाती है। और तो किस देश से ली है क्वेश्चन आएगा, गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था फ्रांस से। और यूपीएससी के मेंस में पूछा गया था एक बार कि जो भारत का जो सेकुलरिज्म है वो फ्रांस के सेकुलरिज्म से कैसे अलग है, 2019 के मेंस में पूछा गया था। तो इस प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं। तो ये तो हम लोग एंट्रेंस की बात कर रहे हैं, इजी क्वेश्चन आते हैं कि गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था भारत ने किस देश से ली? तो फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका, कनाडा। तो फ्रांस से ली, फ्रांस की कैपिटल पूछी जाती है, तो फ्रांस की कैपिटल पेरिस है शायद। और एक और क्वेश्चन बनता है, France P five member country है। पी फाइव का मतलब होता है परमानेंट फाइव, मतलब यूएनएससी। अब आप लोग सोच रहे होंगे यूएनएससी क्या है, तो वो ही है जो आप लोग समझ रहे हैं, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। मतलब यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में क्वेश्चन आएगा कितने परमानेंट मेंबर हैं, ऑप्शन में रहेगा पाँच, छः, सात या आठ। तो पाँच इसका राइट आंसर है। कौन कौन से पाँच मेंबर हैं ये पूछा जाता है। तो यूएसए है, रसिया है, चाइना है, फ्रांस है और ब्रिटेन है। ये आपको याद रखना है, एंट्रेंस में भी पूछा गया है, इसलिए मैंने आपको प्रीवियस ईयर पेपर पहले करवा दिए थे, उसी हिसाब से हम लोग आपको पढ़ा रहे हैं। तो पाँच मेंबर ये यूएनएससी के परमानेंट फाइव मेंबर हैं। क्वेश्चन आएगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में कितने पाँच कितने मेंबर परमानेंट हैं, तो पाँच मेंबर परमानेंट हैं।
और बाकी टेम्पररी रहते हैं। तो भारत टेम्पररी में है और भारत को मांग चल रही है कि परमानेंट मेंबर बनाया जाए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का। तो यूएसए है, रसिया है, चाइना है, फ्रांस है, ब्रिटेन है। यूएसए की कैपिटल वाशिंगटन डीसी है, रूस की कैपिटल मास्को है, चाइना की कैपिटल बीजिंग है शायद, फ्रांस की पेरिस है, ब्रिटेन की लंदन है। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यूएसए से भारत ने पार्ट थर्ड में जो फंडामेंटल राइट है वो लिए, उपराष्ट्रपति का पद लिया, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी ली। रूस से भारत ने क्या लिया, ये क्वेश्चन बनते हैं। तो रूस से भारत ने फंडामेंटल ड्यूटी ली और जो पाँच साल की जो फाइव ईयर प्लान होते हैं, आप लोगों ने योजना आयोग में सुना होगा कि पहली पंचवर्षीय योजना, द्वितीय पंचवर्षीय योजना, तृतीय पंचवर्षीय योजना, ये सब कंसेप्ट कहाँ से लिए, रसिया से। तो फंडामेंटल ड्यूटी किस पार्ट में है, पार्ट फोर ए में है। ग्यारह फंडामेंटल ड्यूटी है, मतलब मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिए, रसिया से। अधिकार अमेरिका से, उपराष्ट्रपति का पद अमेरिका से, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी अमेरिका से। तो ये क्वेश्चन बनते हैं। और चाइना है उसके बाद, और सबसे पहले कागज़ का आविष्कार किसने किया था, तो वो शायद चाइना ही है। चाइना ने सबसे पहले कागज़ का आविष्कार किया था। और वुहान किस जगह पर स्थित है ये पूछा जाता है, तो चाइना बता दीजिए। और एशिया की सबसे बड़ी नदी है एक यांगटीसी कयांग। एक क्वेश्चन बनता है, ये मैंने शायद आपको अभी नहीं करवा पाया इस बार। तो क्वेश्चन बनता है कि एशिया की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तो यांगटीसी कयांग है शायद, और वो चाइना में है यांगटीसी कयांग। नेक्स्ट है फ्रांस। फ्रांस की क्वेश्चन आता है, भारत ने गणतंत्रात्मक शासन या रिपब्लिक कहाँ से लिया, तो वो फ्रांस से लिया है। फ्रांस की कैपिटल पेरिस है। France United Nation Security Council का परमानेंट मेंबर है। इस प्रकार से क्वेश्चन फ्रांस से बनते हैं और यह यूरोपियन कंट्री है। नेक्स्ट है ब्रिटेन। ब्रिटेन से भारत ने पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ली, मतलब संसदीय व्यवस्था ली, और ब्रिटेन की कैपिटल लंदन है और यहाँ पर लिखित कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन बनते हैं। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चनों को। नेक्स्ट अब हम लोग देखेंगे समवर्ती सूची का कंसेप्ट भारत ने कहाँ कहाँ किस देश से लिया है। समवर्ती सूची, तो जो समवर्ती सूची का कंसेप्ट है वो किस देश से लिया गया है? ऑप्शन में रहेगा यूएसए, ब्रिटेन, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया। तो समवर्ती सूची, समवर्ती सूची का कंसेप्ट भारत ने किस देश से लिया है? समवर्ती सूची को इंग्लिश में कहते हैं कंकरेंट लिस्ट। कंकरेंट लिस्ट या इन लिस्टों से जरूर एक क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे पहले ये आता है कि ये लिस्ट क्या है। पहले ये जानना जरूरी है कि शेड्यूल्स कितने हैं, जब ही हम अपन लिस्टों को समझ पाएंगे। भारत का जब संविधान लागू हुआ था उन्नीस सौ पचास में, तब आठ शेड्यूल थी, मतलब आठ अनुसूचियां थीं। क्वेश्चन आता है अभी संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? बारह हैं। तो इन बारह अनुसूचियों में एक है सेवेंथ शेड्यूल। कौन सी शेड्यूल है? सेवेंथ शेड्यूल, मतलब सातवीं अनुसूची। इस सातवीं अनुसूची में तीन लिस्ट हैं। इस सातवीं अनुसूची में तीन लिस्ट हैं। कौन कौन सी? एक है यूनियन लिस्ट, दूसरी है स्टेट लिस्ट और तीसरी है कंकरेंट लिस्ट। तो संविधान में जब लागू हुआ था कितनी शेड्यूल्स थी? आठ थी। अभी कितनी अनुसूचियां हैं? बारह हैं। तो उन्हीं में से एक शेड्यूल है सेवेंथ शेड्यूल या सातवीं अनुसूची, उसमें तीन लिस्ट हैं। एक क्वेश्चन यह बनता है कि भारत की संविधान की सातवीं अनुसूची में कितनी लिस्ट हैं या सातवीं अनुसूची किससे संबंधित है, सीधा सीधा ये क्वेश्चन बनता है। तो जो सातवीं अनुसूची है या सेवेंथ शेड्यूल है उसमें तीन लिस्ट हैं और उन तीन लिस्ट कौन कौन सी हैं? एक है यूनियन लिस्ट, इसे सेंट्रल लिस्ट भी कह सकते हैं। क्वेश्चन आ सकता है सेंट्रल लिस्ट किसे कहते हैं, तो यूनियन लिस्ट को ही कहते हैं। दूसरी है स्टेट लिस्ट और तीसरी है कंकरेंट लिस्ट। अब यूनियन लिस्ट का मतलब होता है, इस लिस्ट में बताए गए हैं कि कौन कौन से चीज़ पर, कौन कौन से सब्जेक्ट पर कौन सा क्या राज्य सरकार कानून बनाएगी या केंद्र सरकार कानून बनाएगी। तो यूनियन लिस्ट में ये बताया गया है कि केंद्र सरकार किन किन विषय पर कानून बना सकती है, जैसे कि सीबीआई है या एनआईए है या कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जैसे बार एंड पीस से रिलेटेड कुछ मैटर हैं या कुछ ऐसे लॉ हैं, तो उन पर केंद्र सरकार कानून बनाएगी। आप लोग समझ रहे हैं ना। सेवेंथ शेड्यूल में लिस्ट दी गई हैं तीन list, union list, state list and concurrent list. तो union list, state list and concurrent list. तो इसमें तीन लिस्ट दी गई हैं, union list, state list and concurrent list. तो यूनियन लिस्ट पर केंद्र सरकार कानून बना सकती है, स्टेट लिस्ट पर राज्य सरकार कानून बना सकती है और कंकरेंट लिस्ट पर दोनों मिलकर कानून बनाती है। मतलब राज्य सरकार भी इस पर कानून बना सकती है और केंद्र भी कानून बना सकती है। तो यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि कंकरेंट लिस्ट का जो कंसेप्ट है वो भारत ने किस देश से लिया है। भारत ने ये कंकरेंट लिस्ट है तीसरी, मतलब केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं। ये लिया है किस देश के संविधान से? तो ऑस्ट्रेलिया से लिया है। ऑस्ट्रेलिया एक ऐसा देश है जो अकेला देश है और इसे महाद्वीप कहा जाता है। मतलब है तो इसमें और भी देश महाद्वीप में, लेकिन एक देश के नाम पर महाद्वीप कौन सा है? सबसे ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा एक ऐसा देश है जिसके नाम पर ही महाद्वीप रख दिया गया, तो वो है ऑस्ट्रेलिया, क्योंकि ये उस महाद्वीप का सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में फैला है। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल पूछी जाती है तो ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है कैनबरा। कैनबरा ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है और ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमियों का द्वीप कहते हैं और कंगारू द्वीप भी कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया में कंगारू काफ़ी बहुत मात्रा में पाए जाते हैं, ऊन भी काफ़ी पाया जाता है ऑस्ट्रेलिया में। इस प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं। और यहाँ पर एंथ्रासाइट कोल पाया जाता है। एक क्वेश्चन यह बन सक-, बनता है कि सबसे अच्छी क्वालिटी का कोल या कोयला कौन सा है, तो एंथ्रासाइट कोल है, ये सबसे अच्छी क्वालिटी का कोयला माना जाता है। एंट्रेंस एग्जाम में शायद पूछा गया है, मैंने आपको करवाए थे। तो एंथ्रासाइट कोल है, ये सबसे अच्छा कोयला माना जाता है। ऑस्ट्रेलिया में बहुत आयात, मतलब बहुत मात्रा में पाया जाता है। ऑस्ट्रेलिया के पास एक ग्रेट बैरियर रीफ भी है। क्वेश्चन यह पाया जाता है कि मशहूर प्रवाल भित्ति कहाँ पर है, तो ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है। तो कंकरेंट लिस्ट कहाँ से ली है? ऑस्ट्रेलिया से। क्या है कंकरेंट लिस्ट का कंसेप्ट, आपको आशा है कि समझ में आ गया होगा, थोड़ा डिटेल में पढ़ा दिया है। तो ऑस्ट्रेलिया में है ग्रेट बैरियर रीफ, ऑस्ट्रेलिया के पास है ग्रेट बैरियर रीफ, इसे शायद प्रवाल भित्ति कहते हैं हिंदी में, मुझे क्लियर नहीं है। ग्रेट बैरियर रीफ क्वेश्चन आता है, कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया को कंगारू द्वीप भी कहा जाता है। तो ये ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। ऑस्ट्रेलिया सात कंटिनेंट में से एक कंटिनेंट है। तो एंथ्रासाइट कोल बहुत मात्रा में किस देश में पाया जाता है, क्वेश्चन बन सकता है कभी कभार, तो मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्थ शेड्यूल में क्या है, सेवेंथ शेड्यूल में क्या है, एट्थ शेड्यूल में क्या है, नाइन्थ शेड्यूल में क्या है और टेंथ शेड्यूल में क्या है। ये क्वेश्चन बन जाते हैं, एंट्रेंस के लिए महत्वपूर्ण है। अब आपको जो अब आपके लेक्चर हो रहे हैं, इसके बाद आपके एक स्पेशल लेक्चर होंगे जिसमें बीए की एक अलग क्लास होगी, बीए बीएड की एक अलग हुई, आप लोग देख सकते हैं, खैर वो सब में महत्वपूर्ण है। बीए बीए बीएड की होगी और बीए llb और llb की एक अलग क्लास होगी और एक मैराथन क्लास होगी। ये आपकी दो से तीन घंटे की क्लास हो सकती है क्योंकि एंट्रेंस आपका आ रहा है और उस क्लास में हर चीज़ के क्वेश्चन होंगे, मतलब आपकी दो से तीन घंटे की क्लास हो सकती है। और ये क्लास आप देखकर जरूर एंट्रेंस देने जाइए क्योंकि इसमें आपके सारे टॉपिक्स कवर किए जाएंगे, फुल रिवीजन होगा और, और भी कुछ होगा, तो सब कुछ आपको पढ़ाया जाएगा। बीए की क्लास अलग होगी, बीए बीएड की अलग होगी और बीए llb या llb वालों के लिए अलग होगी, तो देखते रहिए। तो अभी हम लोग ये Lecture 14 कर रहे हैं, थर्ड, एक मिनट। <clears throat> तो क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जाता है कि फोर्थ शेड्यूल में क्या है, सेवेंथ में क्या है, एट्थ में क्या है, नाइन्थ में क्या है, टेंथ में क्या है। एंट्रेंस में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि आठवीं अनुसूची किससे रिलेटेड है, नौवीं किससे है, दसवीं किससे है। थोड़ा हम लोग डिटेल में पढ़ लेते हैं तो आपको या, आपको याद हो जाए। और कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, एग्जाम में भी इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप लोग अगर उठाकर देख लीजिए। संविधान में कितनी आठ अनुसूचियां थीं और अभी कितनी हैं, बारह। ये तो आपको अभी तक याद हो गया होगा, मैं पचास बार आपको बता चुका हूँ। फोर्थ शेड्यूल में राज्यसभा में सीटों का बंटवारा दिया गया है, allocation of seats in the Rajya Sabha. Question आता है कि संविधान की चौथी अनुसूची किससे रिलेटेड है, राज्यसभा में सीट के बंटवारे से, कि लैंग्वेज से या किसी और से। तो राज्यसभा में सीटों का जो बंटवारा होता है वो फोर्थ शेड्यूल के तहत होता है। अब सेवेंथ शेड्यूल, ये महत्वपूर्ण शेड्यूल है, इसमें हम लोगों ने तीन लिस्ट देखी थी, तीन लिस्ट देखी थी, कौन कौन सी, union list, state list, concurrent list. ये सेवेंथ शेड्यूल में है। आठवीं अनुसूची सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, एंट्रेंस में कई बार क्वेश्चन आ गया है, आप लोग प्रीवियस ईयर पेपर देख चुके हैं, मैंने सॉल्व करवा दिए हैं। तो एट्थ शेड्यूल में ट्वेंटी टू लैंग्वेज, बाईस भाषाओं को दर्जा प्राप्त है। क्वेश्चन आएगा कौन सी शेड्यूल लैंग्वेज से रिलेटेड है, तो बाईस, एट्थ शेड्यूल में बाईस लैंग्वेजों को दर्जा प्राप्त है। जब संविधान लागू हुआ था तब सिर्फ चौदह लैंग्वेजों को दर्जा प्राप्त था, बाद में जोड़ी गई जैसे कि नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी और, और भी जोड़ी गई थी, ये बाद में और लैंग्वेज जोड़ी गई।
तो नाइन्थ शेड्यूल, नाइन्थ शेड्यूल सबसे महत्वपूर्ण है और नाइन्थ शेड्यूल फर्स्ट अमेंडमेंट हुआ था भारत के संविधान में, पहली बार संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सॉरी नाइनटीन फिफ्टी वन मतलब उन्नीस सौ इक्यावन में। और पहली बार में ही अमेंडमेंट में एक अनुसूची जोड़ दी गई, मतलब नाइन्थ अनुसूची, मतलब पहले एट्थ शेड्यूल थी, नाइन्थ जोड़ी गई, फर्स्ट शेड्यूल उन्नीस सौ इक्यानवे नाइनटीन फिफ्टी वन में। और जो अमेंडमेंट होता है संविधान में वो उसका प्रोसीजर किस देश से लिया गया? साउथ अफ्रीका से। साउथ अफ्रीका एक अफ्रीका का एक अफ्रीका कंटिनेंट है, उसका एक देश है। और अफ्रीका एक ऐसा महाद्वीप है जहाँ से तीन रेखाएं, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn और जीरो डिग्री मतलब इक्वेटर, तीनों रेखाएं किस महाद्वीप से गुजरती हैं? अफ्रीका महाद्वीप से। और किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप कहा जाता है? तो वो भी अफ्रीका महाद्वीप है। तो अब है नेक्स्ट है टेंथ शेड्यूल, सबसे ज़्यादा चर्चा में है इस साल, ये सबसे ज़्यादा चर्चा में रही है, आप लोगों ने देखी होगी। टेंथ शेड्यूल दल बदल कानून, मतलब शायद एंटी डिफेक्शन लॉ बोलते हैं इंग्लिश में, एंटी डिफेक्शन लॉ। क्वेश्चन आएगा एंटी डिफेक्शन लॉ से संबंध किसका है, तो ये क्वेश्चन आ सकता है, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये क्वेश्चन आना चाहिए क्योंकि टेंथ शेड्यूल काफ़ी चर्चा में रही। तो टेंथ शेड्यूल का संबंध किससे है? तो एंटी डिफेक्शन लॉ से। 1985 में ये जोड़ी गई थी, टेंथ शेड्यूल उन्नीस सौ पचासी में जोड़ी गई, मतलब दल बदल के आधार पर निर्भरता, कोई व्यक्ति किसी दूसरे दल में जाएगा, विधायक है तो उसकी सदस्यता रद्द कर दी जाए, या इससे रिलेटेड ये है एंटी डिफेक्शन लॉ है और टेंथ शेड्यूल है 1985 में जोड़ी गई। तो इस प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं। फोर्थ शेड्यूल में राज्यसभा में सीटों का बंटवारा दिया गया है। राज्यसभा अपर हाउस है, ये राज्यसभा राज्यों की सभा नहीं है, मतलब वो वाली नहीं है जो आप समझ रहे हैं, वो विधानसभा है, विधायक बनते हैं। राज्यसभा का जो होता है वो सांसद होता है और छः साल तक चुना जाता है। क्वेश्चन ये बनता है कि राज्यसभा का सांसद कितने साल तक रहता है? तो छः साल तक। लोकसभा का जबकि पाँच साल रहता है। और राज्यसभा बड़ा भाई है, राज्यसभा अपर हाउस है। क्वेश्चन आता है कौन सा अपर हाउस है? राज्यसभा अपर हाउस है, लोकसभा लोअर हाउस है। लोकसभा का सांसद पाँच साल तक रहता है। नेक्स्ट है सेवेंथ शेड्यूल में कितनी लिस्ट हैं? तीन लिस्ट हैं, यूनियन, स्टेट, कंकरेंट। यूनियन पर केंद्र सरकार, स्टेट पर राज्य सरकार, कंकरेंट पर दोनों बना सकती हैं। एट्थ शेड्यूल में कितनी लैंग्वेज हैं? बाईस लैंग्वेजों को दर्जा प्राप्त है। चौदह लैंग्वेज थी जब संविधान लागू हुआ था, बाद में और भाषाएं जोड़ी हैं। नौवीं अनुसूची पहले संविधान संशोधन से जोड़ी गई उन्नीस सौ इक्यावन, नाइनटीन फिफ्टी वन में। और जब यह अनुसूची जोड़ी गई थी इसका मकसद यह था कि इस शेड्यूल में जो भी चीज़ डाल दी जाएगी उसका जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा, मतलब इसमें ऐसे कानून बनाए जाएंगे उसका कोर्ट या न्यायालय ऑनरेबल कोर्ट उसका वो नहीं कर सकते। नेक्स्ट है टेंथ शेड्यूल। टेंथ शेड्यूल में है एंटी डिफेक्शन लॉ या दल बदल कानून, तो ये उन्नीस सौ पचासी में जोड़ी गई। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
अब हम लोग कुछ क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि राष्ट्रध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना है? तो राष्ट्रध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात है तीन अनुपात दो। पहला क्वेश्चन ये हो गया कि राष्ट्रध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात है। राष्ट्रध्वज कौन सा है? तिरंगा भारत का राष्ट्रध्वज है और इसका लंबाई और चौड़ाई का अनुपात है तीन अनुपात दो। नेक्स्ट है, राष्ट्रगान किसने गाया? तो इजी क्वेश्चन है, राष्ट्रगान गाया है गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने। तो राष्ट्रध्वज है तिरंगा, लंबाई चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो। गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने राष्ट्रगान गाया है। भारत का राष्ट्रगान किसने लिखा? तो राष्ट्रगान किसने लिखा, ये क्वेश्चन बनता है। तो राष्ट्रगान, राष्ट्रगान किसने लिखा? तो गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा। गुरुदेव एक उपाधि है, क्वेश्चन आता है किन्हें गुरुदेव कहा जाता है? तो रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव कहा जाता है और एक गुरुदेव उपाधि है। क्वेश्चन आता है गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी? तो ये दी थी महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी ने गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर को ये उपाधि दी थी। महात्मा गांधी ने गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि दी थी और उन्होंने भारत का राष्ट्रगान लिखा। और गीतांजलि से भी इन्हीं का संबंध था। क्वेश्चन आएगा किन का संबंध गीतांजलि से था? तो गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर का संबंध गीतांजलि से था। गुरुदेव एक उपाधि है, महात्मा गांधी ने उन्हें दी थी। तो इस प्रकार से क्वेश्चन बनते। एक और क्वेश्चन, शांति निकेतन से किनका संबंध है? शांति निकेतन आपने सुना होगा, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। ये जनरली क्वेश्चन आप लोग देख चुके होंगे। शांति निकेतन से संबंध था गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर का। गुरुदेव उपाधि है, महात्मा गांधी ने दी थी। गीतांजलि से इन्हीं का संबंध था। नेक्स्ट है, राष्ट्रगीत किसने लिखा? तो ये तो इजी क्वेश्चन है। राष्ट्रगीत लिखा है बंकिम चंद्र चटर्जी ने। बंकिम चंद्र चटर्जी ने। एक और क्वेश्चन आता है, नील दर्पण किसने लिखा? नील दर्पण एक फेमस बुक से या उपन्यास कहें आप, नील दर्पण उन्नीसवीं सदी में काफ़ी चर्चा में थी। नील दर्पण एक पूछा जाता है, दीनबंधु मित्र ने लिखा था। दीनबंधु मित्र, तो नील दर्पण पूछा जा सकता है किन्होंने लिखा? तो दीनबंधु मित्र ने लिखा।
तो तिरंगे का जो लंबाई चौड़ाई का अनुपात है वो तीन अनुपात दो है, three ratio two is the ratio. The next is Gurudev Rabindranath Tagore और राष्ट्रगान इन्होंने लिखा है। गुरुदेव उपाधि है, गांधी जी ने दी है। गीतांजलि से इनका संबंध है गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर का। शांति निकेतन से पूछा जाता है किनका संबंध है, गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर का है। राष्ट्रगीत किसने लिखा? बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा। कहीं कहीं पर यहाँ पर चट्टोपाध्याय भी आ जाएगा तो वो राइट आंसर है। नील दर्पण किसने लिखा? तो दीनबंधु मित्र ने लिखा। अब देखते हैं कुछ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखते हैं कुछ नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की कुंजी किसे कहा जाता है? संविधान की कुंजी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। संविधान की कुंजी किसे कहा जाता है? संविधान की कुंजी किसे कहा जाता है? ऑप्शन में है preamble, fundamental right, fundamental duty या डीपीएसपी। क्वेश्चन है संविधान की कुंजी किसे कहा जाता है? इसे शायद आप की लिख लीजिए, which is called the key to the constitution. English medium वालों के लिए क्वेश्चन इस प्रकार से भी आ सकता है कि which is called the key of the constitution, संविधान की कुंजी किसे कहा जाता है? ऑप्शन में है प्रियम्बल। प्रियम्बल का हिंदी में होता है प्रस्तावना। फंडा जी है एफ आर, एफ आर मतलब फंडामेंटल राइट मतलब मूल अधिकार, फंडामेंटल ड्यूटी मतलब मौलिक कर्तव्य, और डीपीएसपी का आप जानते हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्व या directive principle of state policy. तो संविधान की कुंजी कहा जाता है प्रियम्बल को, प्रस्तावना को। अब प्रस्तावना से रिलेटेड क्वेश्चन कुछ पूछे जाते हैं। प्रस्तावना में क्या संशोधन हो सकता है? संशोधन हो सकता है, हाँ है। कितनी बार संशोधन हुआ है, एक क्वेश्चन यह बनता है। तो क्या संविधान की प्रस्तावना है जो प्रियम्बल, वो संविधान का भाग है? संविधान का क्या पार्ट है? प्रियम्बल बिल्कुल पार्ट है और इसमें संशोधन हो सकता है। कितनी बार संशोधन हुआ है? एक बार। कब हुआ है? बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में। कितने वर्ड जोड़े गए थे? जो वर्ड जोड़े गए थे वो पूछे जाते हैं, पीएससी लेवल में पूछे जाते हैं, एंट्रेंस में तो पूछे ही जाते हैं। तीन वर्ड जोड़े गए थे, सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटीग्रिटी। तो मैं आपको बता देता हूँ अभी, उससे पहले आप लोग जाने फंडामेंटल राइट पार्ट थर्ड में है, किस देश से लिए गए? यूएसए से। अमेंडमेंट हो सकता है, हाँ संशोधन हो सकता है। किस आर्टिकल में है? फंडामेंटल राइट हम बारह से पैंतीस तक हैं, लेकिन मुख्यतः चौदह से बत्तीस माने जाते हैं, लेकिन टोटल तो हैं बारह से पैंतीस। अब मुख्यतः नहीं पूछे जाते, सीधा पूछा जाएगा बारह से पैंतीस आर्टिकल तक में क्या है? फंडामेंटल राइट हैं या मूल अधिकार हैं, अमेरिका से लिए गए हैं।
नेक्स्ट है फंडामेंटल ड्यूटी, मौलिक कर्तव्य से यह क्वेश्चन आता है, मौलिक कर्तव्य कितने हैं? ग्यारह हैं। जब संविधान लागू हुआ था तब मौलिक कर्तव्य कितने थे? तो बिल्कुल भी नहीं थे। जब संविधान लागू हुआ था तब मौलिक कर्तव्य थे ही नहीं, बाद में जोड़े गए, वो भी बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर से। जब आप लोग सेमेस्टर एग्जाम में आएंगे तो आपको पता चलेगा कि बयालीसवां अमेंडमेंट उन्नीस सौ छिहत्तर कितना महत्वपूर्ण है। किसी ने तो इसे कहा था मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। जी हाँ दोस्तों, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। एक क्वेश्चन आपको ये बन सकता है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन किस आर्टिकल को कहते हैं? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब आधा संविधान, छोटा संविधान, छोटा संविधान, छोटा संविधान कहते हैं बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर को। कारण यह है कि इसमें काफ़ी अमेंडमेंट या संशोधन हुए और संशोधन की प्रक्रिया साउथ अफ्रीका से ली गई थी। तो हम लोग कहाँ थे? फंडामेंटल ड्यूटी, ग्यारह फंडामेंटल ड्यूटी हैं, दस जोड़ी गई थी बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर से और एक ग्यारहवीं जोड़ी गई थी छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो से। और उसमें क्या जोड़ा गया था कि माता पिता का यह कर्तव्य होगा कि छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को स्कूल भेजा जाए। आप लोगों ने अगर एमपी बोर्ड पढ़ा है तो बुक के सेकंड पेज पर आप लोगों को कुछ कर्तव्य लिखे गए थे कि भारत के प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य होगा कि वो जो भी कर्तव्य हैं, दस ग्यारह ग्यारह कर्तव्य हैं, वो आपके एमपी बोर्ड की किताब नंबर सेकंड पर मिल जाएंगे। आप लोग पूरे पढ़ें और हर जागरूक नागरिक का यह कर्तव्य है कि अपने वो कर्तव्य को जानें। तो छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए माता पिता का कर्तव्य बनता है। तो हम लोग कहाँ थे? डीपीएसपी पर। डीपीएसपी का मतलब होता है directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। क्वेश्चन आता है यह किस पार्ट में है? पार्ट फोर में है। फंडामेंटल राइट पार्ट थर्ड में है, डीपीएसपी पार्ट फोर में है और फंडामेंटल ड्यूटी पार्ट फोर ए में है। क्योंकि ये बाद में जोड़ी गई इसे इसलिए अलग पार्ट ना मिलकर पार्ट फोर ए एक अलग पार्ट दे दिया गया, फोर के संग ए जोड़ा गया, फोर ए दे दिया गया। और ये रूस से ली गई थी फंडामेंटल ड्यूटी। ड्यूटी किस देश से ली गई? रूस। रूस की कैपिटल मास्को है और वोल्गा नदी शायद रूस में ही है, आप चेक कर लीजिए तो सही रहेगा। DPSP directive principle of state policy मतलब राज्य के नीति निर्देशक तत्व पार्ट फोर में है। किस देश से लिए गए ये पूछा जाता है तो आयरलैंड से लिए गए। आयरलैंड की कैपिटल है डबलिन और आयरलैंड एक यूरोपियन कंट्री है। आयरलैंड एक यूरोपियन कंट्री है, इंग्लैंड से बॉर्डर शेयर है शायद, नहीं इंग्लैंड तो एक द्वीप है, बॉर्डर शेयर नहीं है, बाकी पास ही में है इंग्लैंड के। तो संविधान की कुंजी कहा जाता है प्रियम्बल मतलब प्रस्तावना को। प्रस्तावना को थोड़ा और डिटेल में देख लेते हैं। प्रस्तावना से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं आज वो हम लोग थोड़ा देख लेते हैं ताकि आपका प्रस्तावना क्लियर हो जाएगा। पहली बात है प्रियम्बल में कब अमेंडमेंट हुआ? सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटीग्रिटी, तीन वर्ड जोड़े गए और इसे कुंजी कहा जाता है संविधान की। अमेंडमेंट हो सकता है, हाँ, कितनी बार हुआ है? एक बार।
तो संविधान की प्रस्तावना से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं अब वो हम देखते हैं। पहली बात, संविधान की जो प्रस्तावना है या प्रियम्बल है उसे संविधान की कुंजी कहा जाता है, की कुंजी या कुंजी कहा जाता है। दूसरी बात, इसमें एक बार अभी तक संविधान संशोधन हुआ है, अमेंडमेंट हुआ है प्रस्तावना में या प्रियम्बल में, वो हुआ था बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा। क्वेश्चन आएगा, प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन हुआ है? एक बार हुआ है। कब हुआ है? बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। तीसरी बात, कौन कौन से वर्ड जोड़े गए? सोशलिस्ट, सेकुलर, इंटीग्रिटी। सोशलिस्ट का शायद हिंदी में होता है समाजवादी, सेकुलर का शायद पंथ निरपेक्ष और इंटीग्रिटी का अखंडता, भारत की अखंडता। और इसे की या कुंजी कहा जाता है संविधान की। वो क्या इसमें संशोधन हो सकता है? हाँ। कितनी बार संशोधन हुआ? एक बार। पांच क्वेश्चन बनते हैं, एक बार फिर से देख लो। प्रियम्बल एक बार इसमें संशोधन हुआ बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा। इसे इसमें तीन बार जोड़े गए, सोशलिस्ट, सेकुलर, इंटीग्रिटी। इसे संविधान की की या कुंजी कहा जाता है। इसमें संशोधन क्या हो सकता है? हाँ हो सकता है। कितनी बार संशोधन हुआ? एक बार। तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्टिकल 17 और 18 का संबंध किससे है? आर्टिकल 17 मतलब अनुच्छेद 17 और अनुच्छेद 18। आर्टिकल 17 सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला आर्टिकल है। इसमें है अनटचेबिलिटी का एबोलिश किया गया है, अनटचेबिलिटी को एबोलिश किया गया है। क्वेश्चन आएगा अस्पृश्यता का अंत किस आर्टिकल से किया गया है? तो वो आर्टिकल 17 है। और S C S T act इसी से रिलेटेड है, इसी आर्टिकल से। क्वेश्चन आएगा S C S T act का संबंध भारत के संविधान के किस आर्टिकल से है? तो आर्टिकल 17 से है। आर्टिकल 17 में है क्या? अनटचेबिलिटी को एबोलिश किया गया है, अस्पृश्यता या इसे छुआछूत कह सकते हैं, उसका अंत किया गया है, अनटचेबिलिटी को एबोलिश किया गया है। नेक्स्ट है आर्टिकल 18, इसमें उपाधियों का अंत किया गया है।
उपाधियों का अंत क्वेश्चन आएगा किस आर्टिकल में किया गया है? आर्टिकल 18 में उपाधियों का अंत किया गया है। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए एबोलिशन ऑफ टाइटल या एबोलिश्ड द टाइटल्स, मतलब इसमें कुछ अपवाद हैं कि कोई उपाधि जैसे कि सेना से संबंधित है, एजुकेशन से संबंधित उपाधि है, सिर्फ वो ही दी जाएगी, बाकी उपाधियों का अंत किया गया है। और अनटचेबिलिटी को एबोलिश्ड आर्टिकल 17 में किया गया है। नेक्स्ट आर्टिकल 44 से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, यूनिफॉर्म सिविल कोड, यूसीसी का एक फुल फॉर्म पूछा जाता है, what is UCC, तो यूनिफॉर्म सिविल कोड और आर्टिकल 44 में है। तो अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर देखेंगे, Lecture 15, और उसमें आगे के क्वेश्चन देखेंगे। आज हम लोगों ने जो क्लास पढ़ी है वो डिटेल में पढ़ी है और अब हम लोगों की क्लास डिटेल में होगी कि उनसे ज़्यादातर क्वेश्चन आए, क्योंकि एंट्रेंस की डेट पास है। प्लेलिस्ट में जाकर अगर आपने और लेक्चर नहीं देखे तो प्लीज़ जाकर देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए। और अब एक आपकी अलग से क्लास होगी, बीए की एक अलग क्लास होगी थी, मैराथन क्लास होगी, बीए बीएड की होगी, LLB BA LLB वालों के लिए अलग होगी। तो तीन क्लासें होगी अलग से, बड़ी क्लास हो सकती हैं। तो प्लीज़ वीडियो को देखिए पूरा, उनको चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें ताकि आपके पास उन वीडियो की नोटिफिकेशन आ जाए। तो thanks for watching the video, thank you.